हेलो HSSC एस्पिरेंट्स, स्वागत है आपका आज के हमारे इस वीडियो में। आज का हमारा मुख्य विषय टीजीटी स्पेशल, ग्रुप सी और फायर कम DRIVER OPERATOR से संबंधित विषयों पर रहेगा। जब भी हम HSSC के इस प्रक्रिया पर नज़र उठाकर देखते हैं तो हमें वो गाना याद आता है, इंतहा हो गई इंतजार की। और आज मैं अभ्यर्थियों आपको एक बात बताना चाहता हूं। आपको याद होगा, टीजीटी वालों को भी मैं कह रहा हूं, सभी को कह रहा हूं, आपको याद होगा जब आप डीवी देने गए थे तो आपको वहां पर कैसे कैसे बच्चे वहां पर बैठे मिले थे जो आपके डीवी यानी डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट कर रहे थे। उनको यह नहीं पता था कि आप कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, डॉक्यूमेंट पहले आपने कौन सा दिया था, अब आप कौन सा दे रहे हैं, सोचिए। और वो बच्चे थे, फाइल उठाई और रख ली। HSSC ने जितना भी ये काम है, डीवी का काम और काम, इसमें मुझे नहीं पता यूनिवर्सिटी से बच्चे मंगवाए या कहां से बच्चे मंगाए, बच्चों की हेल्प से किया है, यानी अनट्रेंड व्यक्तियों ने यह काम किए हैं। इसीलिए आज HSSC को यह नतीजा भुगतना पड़ रहा है। HSSC क्या, HSSC को तो हम क्या कह सकते हैं, अभ्यर्थियों को यह नतीजा भुगतना पड़ रहा है कि आज ये प्रक्रिया, भर्ती प्रक्रिया इतनी लेट हो गई है। अरे देखिए, पूरा समीकरण बदल चुका है, सीएम साहब बदल चुके हैं, नए सीएम हमारे सामने आ चुके हैं, माननीय नायब सिंह सैनी जी। हमें उनसे बहुत आशाएं हैं, बहुत उम्मीद है। देखिए सभी एस्पिरेंट्स को किस तरह से कितने कितने लंबे अरसे से वो HSSC के सामने धरना देकर बैठे हुए हैं। हम आपसे हाथ जोड़कर ये प्रार्थना करते हैं कि इन अभ्यर्थियों की जल्द से जल्द आप सुनें, क्योंकि आज 14 तारीख हो चुकी है और जल्द ही आचार संहिता भी लग जाएगी और आचार संहिता लगने के बाद आधे काम रुक जाएंगे। इसलिए आपसे ये अनुरोध है कि एक दो दिन में, 3 दिन में, 4 दिन में आचार संहिता लगने वाली है, आप इन अभ्यर्थियों की सुनिए। बहुत आशाएं लेकर ये आपके दर पर बैठे हैं। आपको बहुत बहुत बधाई हो इस पद पर आसीन होने के लिए, क्योंकि इस पद पर आसीन होना सबके बस की बात नहीं होती। बड़ी मेहनतों के बाद, बड़ी मेहनत के बाद लोग इस पद पर पहुंचते हैं और आपसे बहुत उम्मीद इस हरियाणा के ये अभ्यर्थी ये कर रहे हैं कि जो कमियां पिछली सरकार, पिछले सीएम के दौरान में जो कमियां रही हैं उनको आप पूरा करेंगे। इस उम्मीद के साथ सभी लगातार वहां पर धरना कर रहे हैं। कोई भी अभ्यर्थी सरकार के खिलाफ, खिलाफ कुछ भी नहीं बोल रहा है। बड़े शांतिपूर्वक तरीकों से और संवैधानिक प्रक्रिया को, संविधान को मद्देनजर रखते हुए वो अपने शांतिपूर्वक तरीकों से अपना ये एजिटेशन जारी किए हुए हैं और लगातार HSSC से और सरकार से वो ये प्रार्थना कर रहे हैं कि कृपया हमारा ये रिजल्ट्स निकालकर और हमें जल्द से जल्द ये ज्वाइनिंग दी जाए ताकि हम अपने पदों पर अपने कार्यभार को संभाल सकें। तो मुख्यमंत्री साहब से हम यही आशा करते हैं कि इन अभ्यर्थियों के इस लगातार सहन कर रहे इस रोष को दूर कीजिए। इसलिए सीएम साहब से ये अनुरोध करते हैं कि इन अभ्यर्थियों की इस गुजारिश को जल्द से जल्द सुनकर अपने इस कार्य का निर्वहन करें, ताकि समाज को ये एक नज़र में दिखाई दे कि देखिए सीएम साहब ने आते ही कितना शानदार काम किया है। देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है कि आपके जितने भी कार्य होंगे उनको जल्द ही आने वाले इलेक्शन में लोगों की नज़र में आते देर नहीं लगेगी और यही आपके कार्य जो हैं आने वाले इलेक्शन में आपकी पार्टी को भी बहुत फायदा देंगे। हमारी आपसे यही उम्मीद है और हम आशा करते हैं कि आप जल्द से जल्द इन रोष झेल रहे अभ्यर्थियों का दुख दूर करें। और इसके बाद में हम आते हैं नेक्स्ट विषय पर, वो है छप्पन ग्रुप वालों का। तो जो सी ग्रुप वाले हैं उनके छप्पन वाले के बारे में मैं आपको कहना चाहता हूं कि या तो ये अभी जब 19 तारीख को कोर्ट में कोई निर्णय होगा और कोर्ट जिस प्रकार से इस ग्रुप के बच्चों का केस सुनेगी तो या तो वो इसको गवर्नमेंट की जो अपील है उसको एक्सेप्ट करेगी। गवर्नमेंट ने एप्लीकेशन लगाई है कि हम 41 नंबर को बिल्कुल काट कर उनसठ नंबर पे अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर दें। गवर्नमेंट ने ऑप्शन दिए हैं कि या इन नंबर को सभी विद्यार्थियों को देकर, सभी अभ्यर्थियों को देकर उससे रिजल्ट निकाल सकें। अब कोर्ट इस पर अपना क्या निर्णय देती है ये इस विषय पर ही डिपेंड करेगा। अन्यथा मुझे नहीं लगता कि पांच नंबर को छोड़कर छप्पन वालों का रिजल्ट आपके सामने आ सकता है। हाँ, टीजीटी वालों का रिजल्ट अगर पांच नंबर एक्सपीरियंस प्लस पांच नंबर सोशो इकोनॉमिक के निकालकर अगर नए सीएम साहब या एचएसएससी कोई डिसीजन लेना चाहती है कोर्ट की परमिशन से, क्योंकि परमिशन तो उन्होंने लगाई हुई है, तो यह निर्णय जल्द ही आपके सामने आ सकता है उन्नीस तारीख से। इस वीडियो में हमारा अगला विषय जो है वो FIRE OPERATOR कम DRIVER से संबंधित है। देखिए, मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि इन अभ्यर्थियों के साथ क्या-क्या बनी है। जब पेपर लिया गया तो एक घंटे में ही छह तारीख को बुला लिया गया कि आप कुरुक्षेत्र आइए, छह तारीख को आपका पेपर इस टाइम लिया जाएगा। और एक घंटे के अंदर ही दूसरा नोटिफिकेशन डाल दिया गया कि आप सात तारीख को आइए, पानीपत, पानीपत आपका पेपर लिया जाएगा। और वो जब पानीपत पहुंचे तो उनको और डेट दे दी गई। लगातार कितना मजाक हुआ है अभ्यर्थियों के साथ, बड़ा ही दुखदायक विषय है, इसको कोई भी सहन नहीं कर सकता। लेकिन अब रिजल्ट के लिए और रिजल्ट से पहले क्या-क्या घटनाएं इन DRIVER कम ऑपरेटर के साथ घटी है। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि लफड़ा डाल दिया गया रिकॉग्नाइज और अनरिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट के बारे में। 600 प्लस अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके साथ यह लफड़ा पड़ा हुआ है कि आपकी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट जो है वो रिकॉग्नाइज नहीं है। देखिए, आप सोचिए कि जो इंस्टीट्यूट जो अप्रूवल देते हैं जैसे यूजीसी, वो गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूवल उनको दिया हुआ है जैसे यूजीसी, और यूजीसी जिन इंस्टीट्यूट को डिप्लोमा प्रोवाइड करने की अनुमति देती है उन इंस्टीट्यूट को भी अनरिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट की लिस्ट में एचएसएससी ने डाला हुआ है। बड़े ही खेद का विषय है। क्या देखिए, अड़तीस यूनिवर्सिटी जो है रिकॉग्नाइज की गई, फिर उसके बाद में जो है दो और शामिल कर ली गई, और सौ से भी ज्यादा ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जिन्होंने डिप्लोमा प्रोवाइड किया है स्टूडेंट्स को, अभ्यर्थियों को, वो अनरिकॉग्नाइज कर दी गई है। जबकि गवर्नमेंट ने इन इंस्टीट्यूट को, यानी यूजीसी के माध्यम से जो अप्रूव्ड है और दूसरे जो इंस्टीट्यूट है उनके माध्यम से जो अप्रूव्ड है, उन इंस्टीट्यूट को भी, यूनिवर्सिटी को भी अनरिकॉग्नाइज लिस्ट में डाला हुआ है। सबसे पहला तो यह प्रश्न इन अभ्यर्थियों के सामने खड़ा होता है, बड़े परेशान हैं इस वजह से। अगला विषय है बच्चों का पीएमटी से रिलेटेड इश्यू। और ये पीएमटी जो है वो लिया ही नहीं गया, पीएमटी के बिना ही बच्चों की लिस्ट जारी कर दी गई, उनको ज्वाइनिंग दे दी गई। और जब बच्चों ने पीएमटी के लिए आग्रह किया तो कांस्टेबल के साथ उनको रखकर देखा गया कि जब कांस्टेबल का होगा, हरियाणा कांस्टेबल पुलिस वाला, तो उनके साथ में आपका पीएमटी ले लिया जाएगा, क्योंकि हमारे पास सभी सिस्टम उपलब्ध नहीं है और हमारा खर्चा ज्यादा हो जाएगा, इसलिए बाद में जो है कांस्टेबल के साथ इनको जो है शामिल कर दिया जाएगा। अब उनको बिना पीएमटी के ज्वाइनिंग दे दी और उनको अपने डिपार्टमेंट में भेज दिया। उधर डिपार्टमेंट में क्या हुआ, उन्होंने उनको ज्वाइनिंग ही नहीं दी, क्योंकि सुनने में आया है कि जो डीसी रेट पर लगे हुए पहले fire operator, operator cum driver है, उन्होंने अपने उच्च अधिकारी से यह आग्रह किया कि अगर आप इनको ऐसे ज्वाइनिंग दे देंगे तो कल बिना पीएमटी के आपको कोर्ट केस में लफड़ा पड़ सकता है। वो डर गए, उन्होंने ज्वाइनिंग नहीं दी, उन्होंने उनको वापस एचएसएससी के पास भेज दिया। अरे भाई ये क्या है? कोई सिस्टम होता है किसी भी इंस्टीट्यूट का, किसी भी डिपार्टमेंट का कोई सिस्टम होता है, कोई आदेश होता है जिसका पालन करना होता है। यहां तो आदेश देने वाले भी और ज्वाइन कराने वाले, आदेश का पालन करने वाले दोनों के दोनों, उनको कुछ पता ही नहीं है कि ये हो क्या रहा है। अब तीसरे नंबर पे आता है, कुछ बच्चों का सभी डॉक्यूमेंट्स वैलिड है फिर भी उनका किसी भी लिस्ट में नाम नहीं। यानी सारे डॉक्यूमेंट्स, लाइसेंस भी और डिप्लोमा भी, सब कुछ उन्होंने अपलोड किया, सब कुछ एचएसएससी को दिया, फिर भी सत्तर प्लस बच्चे ऐसे हैं जिनकी ये प्रॉब्लम है, किसी का पहले लिस्ट में नाम आ गया, सब डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट थे, सब कुछ कंप्लीट था, लेकिन दूसरी लिस्ट में नाम नहीं आया। कई ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका पहली लिस्ट में नाम ही नहीं था, दूसरी लिस्ट में नाम आ गया। अरे ये हो क्या रहा है भाई? और अब उनको कहा जा रहा है कि जो सेक्रेटरी बैठा रखे हैं स्पेशल इसी के लिए, उनके पास जाइए। उनके पास जाते हैं तो जाने ही नहीं देते अंदर, क्या आप उनसे नहीं मिल सकते? और कोई मिल लेता है तो उनको कहते हैं, वो कहते हैं कि सर इसके लिए मुझे खेद है कि आपका पहले लिस्ट में था, दूसरी में नहीं है। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, आपकी पोस्टिंग जरूर हो जाएगी, इसके लिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार के आश्वासन बच्चों को दिए जा रहे हैं। अब अगला जो है वो पॉइंट है, बार बार रिजल्ट को रिवाइज किया जा रहा है। एक कमी को पूरा करवा लिया, रिजल्ट रिवाइज निकाल दिया, दूसरी कमी को फिर पूरा करा लिया गया, फिर रिजल्ट रिवाइज निकाल। अरे भाई एक बार में भी काम किया जा सकता है। और आज मैं अभ्यर्थियों आपको एक बात बताना चाहता हूं, आपको याद होगा, टीजीटी वालों को भी मैं कह रहा हूं, सभी को कह रहा हूं, आपको याद होगा जब आप डीवी देने गए थे तो आपको वहां पर कैसे कैसे बच्चे वहां पर बैठे मिले थे जो आपके डीवी यानी डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट कर रहे थे। उनको यह नहीं पता था कि आप कौन सा डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, डॉक्यूमेंट पहले आपने कौन सा दिया था, अब आप कौन सा दे रहे हैं, सोचिए। और वो बच्चे थे, फाइल उठाई और रख ली। एचएसएससी ने जितना भी ये काम है, डीवी का काम और काम, इसमें मुझे नहीं पता यूनिवर्सिटी से बच्चे मंगवाए या कहां से बच्चे मंगाए, बच्चों की हेल्प से किया है, यानी अनट्रेंड व्यक्तियों ने यह काम किए हैं। इसीलिए आज एचएसएससी को यह नतीजा भुगतना पड़ रहा है। एचएसएससी क्या, एचएसएससी को तो हम क्या कह सकते हैं, अभ्यर्थियों को यह नतीजा भुगतना पड़ रहा है कि आज ये प्रक्रिया, भर्ती प्रक्रिया इतनी लेट हो गई है। बार बार रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी, अनरिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी की लिस्ट आउट की जा रही है कि ये रिकॉग्नाइज है, ये अनरिकॉग्नाइज है। देखिए ये क्या बहाना है, इनको एक बार ये भी फाइनल करना नहीं आता। अगला पॉइंट है एचएसएससी और फायर विभाग के बीच तालमेल की कमी। आप अपॉइंटमेंट लेटर दे रहे हैं, ज्वाइन कीजिए, और वो ज्वाइन ही नहीं करवा रहे, वापस भेज रहे हैं। क्या तालमेल है ये? कुछ नहीं, क्योंकि किसी को कुछ नहीं पता कि ये हो क्या रहा है। अगला है अन्य सभी ग्रुप की ज्वाइनिंग होना तथा फायर वालों की नहीं होना। यानी सभी ज्वाइन कर गए, ग्रुप डी के सभी जितने भी डिपार्टमेंट थे सभी के अभ्यर्थी ज्वाइन कर गए, लेकिन फायर वालों की ज्वाइनिंग नहीं हो रही, क्योंकि पीएमटी किसने उलझाया? पीएमटी आपने उलझाया।
रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी की पहचान कौन नहीं कर पाया? आप नहीं कर पा रहे हैं। अरे अभ्यर्थी क्या करेंगे? आ, आपने ये कहा कि आप प्रूफ दो कि आपकी यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट रिकॉग्नाइज है, उन्होंने प्रूफ दे दिया तो आप उनका रिजल्ट नहीं दे पा रहे हैं, आप पीएमटी नहीं ले पा रहे हैं। क्या करेंगे ये अभ्यर्थी? अगला डिपार्टमेंट बिना पीएमटी के उनको ले रहा है, तो आप कोई आदेश निकालिए कि बिना पीएमटी के उन बच्चों को लिया जाए। और ये डीसी रेट वाले बीच में फंसकर जो है क्लियर होता है कि एचकेआरएन के थ्रू भर्ती जो भी बच्चे होते हैं वो एक साल के लिए जो है उनका कॉन्ट्रैक्ट होता है, उस पर वो भर्ती होते हैं, तो नहीं जब आएंगे तो इनको हटा दिया जाएगा। तो वो क्यों नहीं अपनी जगह छोड़ रहे हैं, वहां पर अब जड़ जमाए बैठे हैं। अब उसके बाद में बच्चों का लगातार धरना देना, इसी कारण से ये बच्चे कितने दिनों से लगातार एचएसएससी के सामने धरना दिए हुए हैं। देखिए कुछ तस्वीरें मैं आपको दिखाता हूं। ये क्या है? परेशान है बेचारे, इनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। अरे कम से कम इनका एक वैलिड रिजल्ट तो तैयार कर दिया जाए और लिस्ट, रिवाइज लिस्ट निकाल दी जाए कि इन इन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और उसके कारण ऊपर जिनका जिन, जो रिजल्ट में रह गए उनके कारण प्रोवाइड की कर दी जाए। लेकिन फिर और बच्चे निकल कर आ जाते हैं कि मैंने ये भी दिया था, मैंने ये भी दिया था, फिर भी मेरा रिजल्ट क्यों नहीं आया। बहुत शर्म की बात है कि इतना बड़ा एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट जो गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया है, लगातार इतने सालों से भर्ती करता रहा है, लेकिन अब की बार इस प्रक्रिया को अगर आप देखो तो ये गुड्डा गुड़िया का खेल बनाकर रख दिया है। देखिए बड़े शर्म की बात है। उसके बाद में पॉइंट है बच्चों के कट ऑफ से ज्यादा मार्क्स और फिर भी कट ऑफ लिस्ट में उनका नाम नहीं। कितनी गलत बात है। एक बच्चा कट ऑफ लिस्ट से बहुत ज्यादा नंबर लिए हुए हैं लेकिन उसका लिस्ट में नाम नहीं है। नहीं, आप जो सोच रहे हैं वो बात नहीं है, सभी डॉक्यूमेंट्स भी उसने दिए हुए हैं। अब डिप्लोमा अप्रूवल अन अप्रूवल का कोई फंडा नहीं है, यूनिवर्सिटी अप्रूवल है, फिर भी उसका लिस्ट में कट ऑफ लिस्ट में नाम नहीं है। बहुत ही गलत बात है ये। ऐसे ऐसे बच्चे हैं, कहते हैं कि उनका पीएमटी हो चुका है, पीएमटी भी हो चुका है, कट ऑफ से ज्यादा मार्क्स है और पहली लिस्ट में नाम था लेकिन दूसरी लिस्ट में नाम नदारद है, दूसरी लिस्ट में उनका नाम ही नहीं है। अब यह बताइए कि वो बच्चे वहां पर बैठे एचएसएससी के सामने धरना दे रहे हैं, एचएसएससी ऑफिस के सामने, लेकिन कोई भी समाधान नहीं हो रहा है, कोई भी उनका रिजल्ट नहीं निकल रहा है, ना कोई उनकी सुनवाई कर रहा है। ये क्या हो रहा है? बहुत गलत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं सरकार और एचएसएससी से हाथ जोड़कर यह प्रार्थना करता हूं और स्पेशली नए सीएम साहब से यह प्रार्थना करना चाहता हूं, जल्द से जल्द समाधान किया जाए और इस प्रोसेस को अच्छी तरह से ट्रेंड ऑफिसर से, ट्रेंड स्टाफ से इसकी, इसको चेक करवा के जल्द से जल्द इन भर्तियों का निपटारा किया जाए। नहीं तो इन अभ्यर्थियों का रोष जो है इस नए सीएमशिप की के नेतृत्व में भी इसी प्रकार से बना रहेगा। आपसे फिर से प्रार्थना करते हैं, जल्द से जल्द इन भर्तियों को निपटाइए ताकि इन अभ्यर्थियों का रोष दूर किया जा सके और जल्द से जल्द ये अपने पद पर जाकर अपनी सेवा जो है सरकार को दे सके। आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही आपसे मिलता हूं। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद।